भारत में बहुत लंबे समय तक मुगलों ने राज किया है। इतिहास में उनका एहम किरदार माना जाता है। जटल और बहुयामी व्यक्तित्व के बादशा दारा शिकोह की शादी मुगल इतिहास की सबसे महंगी शादी कही जाती है। आज हम आपको इसी के बारे में जानकारी देंगे। शाह जहां को अपने बड़े बेटे से बहुत प्यार था और जिस तरह से उनकी शादी की गई वह कहीं ना कहीं इसकी मिसाल भी पेश करती है। दाराशिकोह का निकाह नादिराबानों के साथ एक फरवरी 1633 में आगरा में करवाया गया था। बादशा के सबसे खास होने के चलते उस समय शहजादे को रोज खर्च के लिए 1000 रुपे भी दिये जाते थे। उस जमाने में इस मुगलिया शादी में 32 लाख रुपे खर्च किये गए थे। शाह जहा के साथ दारा की बहन ने जिनका नाम जहां आरा बेगम था उन्होंने आधा खर्च उठाया था। उस समय उनकी बहन पर बेगम बादशा के पद की जिम्मेदारी थी। इस शादी से जुले जो तथे इतिहासकारों द्वारा लिखे गए हैं उसके मुताबिक निकाह के दोरान इतनी आतिश बाजी की गई थी कि रात में भी दिन जैसा नजारा दिखाई दे रहा था। दाराशिकोह अपने पिता के प्रिय थे और मा मुम्ताज के जल्दी गुजर जाने की वज़ह से बड़ी बहन जहां आरा उन्हें मा की तरह प्यार करती थी। BBC की रिपोर्ट की माने तो दुलहन बनी नादिराबानो को उस समय आठ लाख रुपे कीमत का लहंगा पहनाया गया था। इस शादी में इतनी भव्यता थी कि यह खुद बादशा शाह जहां की शादी में भी नहीं देखी गई थी। एतिहासिक तथ्यों के मुताबिक एक फरवरी 1633 को की गई इस से शादी की रिसमे और सारे प्रोग्राम आठ फरवरी तक चलते रहे थे। यानि की लगभग आठ दिनों तक इस शादी का जशन मनाया गया था। जब यह शादी हुई उसके पहले ही शाह जहा की पतनी बेगम मुम्ताज इस दुनिया को अलविदा कह चुकी थी। दारा किशो हलगी स्वभाव के व्यक्ति थे, वो सभी धर्मों का समान रूप से आदर करते थे। उन्होंने श्रीमत भगवद गीता और योग वशिष्ट को फार्सी भाषा में ट्रांसलेट भी करवाया था। जन्द का अनुभव उन्हें भले ही नहीं था लेकिन फिर भी शाह जहां चाहते थे कि वही उनकी गद्दी के उत्तरादिकारी बने। उनकी इच्छा पूरी भी हुई और दाराशिकोह ने गद्दी संभाली लेकिन उनके छोटे भाये और अंजेब की नजर पहले से ही सल्तनत पर टिकी हुई थी। सत्ता के लालच में उन्होंने अपने भाये की हत्या कर दी और खुद गद्दी पर काबिज हो गए।